अगले खबर में बात करते हैं रिवा जिले के गुड़ विधान सभा अंतरगत ग्राम पंचायत महसाओ की भारती सर्व सेवा संगठन के गुड़ ब्लाग कार्यकारणी के पदाधिकारियों की बैठक संपन्य हुई है बैठक में संगठन के सत्ती करण को लेकर चर्चा किया गया साथ में संगठन के गुड़ ब्लाग के वरिष्ट पदाधिकारियों द्वारा बिंध प्रदेश के इतिहास को लेकर भी आपस में चर्चा करते हुए सर्व सम्मत से फैसला लिया है कि संगठन के गुढ बलाग के अंतरगत आने वाली सभी पंचायता ध्यक्ष एवं पंचायत के समस्त पदधिकारी अपने अपने पंचायतों में डोर टू डोर जाकर विंध प्रदेश के इतिहास के बारे में आम जंता को बताएं कि संगठन के गुडबलाग के अंतरगत आने वाली जिन पंचायतों में अभी जहां संगठन का विस्तार नहीं हुआ है वहाँ पर जद से जद संगठन का विस्तार करते हुए आम जंता की आवाज को और बुलंद किया जाएगा आज लोग यहां आज एकस्ठा हुए हैं चोडियार मोड में तो किस उद्देश से उकस्ठा हुए हैं आज यहां पर भारती सर्व सेवा संगठन के जो मासिक बैठक होती है प्रतन संड़े की वो आयोजित की गई थी और उसी बैठक के परिपेक्ष में हम लोग यहां पर इकठा हुए हैं और मीटिंग में आपसी चर्चा के दौरान जो निसकर से निकला है यहां पर तो बिन्द परदेश को लेकर हमारा बिन्द परदेश अलग किया जाया उसके लिए पधा धिकारियों न का इतिहास क्या रहा पहले हमारा बिंदे प्रदेश अलग था आज उसका विलय मध्य प्रदेश में किया गया उसके बीच में क्या क्या समस्याएं आई हमारे बिंदे के युबा ने क्या समस्याओं को छेला और तब जा इसके बावजूद भी बिंदे प्रदेश को मध्य प्रदेश में विलय किय गया उसी परक्रेक्ष में यहां पर चर्चा की गई है कि किस तरह से हम अपने बिंद प्रदेश को पुना अलग करवाएं ताकि जो बिंद प्रदेश में विकास अवरुद्ध है वो विकास हो सके यहां के लोगों का विकास हो इसके लिए यह चर्चा हुई कि हम लोग घर घ मुलखे प्रक्रदेश में विले किया तो यहीं चर्चा हुई और हमारे गुल ब्लाक का रिकारडी का जो यहां पर उसके बारे में संगठं के बारे में चर्चा की गई हम लोगों का मेन मुद्धा बिन प्रदेश को किस तरह से अलग करने का था कराएं गे इसी के विषव हम लोगों ने चर्चा की में